दोस्तों, दुनिया में Pakistan एक ऐसा देश है जो पैसे के लिए सब कुछ कर सकता है और 70 साल के इतिहास में Pakistan कई बार पैसे के बदले ऐसे ऐसे काम कर चुका है जो कोई सोच भी नहीं सकता। पर इस बार Pakistan के द्वारा एक ऐसा गलती किया गया जिसका शायद Pakistan को और माफी ना मिले, बल्कि इसके सजा के रूप में Pakistan का टुकड़ा भी हो सकता है, जैसे 1971 में हुआ था। असल में दोस्तों, Pakistan ने एक ऐसा काम किया जिसके बाद रशिया, खास करके पुतिन, काफी अधिक भड़क चुका है। आप सब लोगों को पता ही होगा कि रशिया यूक्रेन के लड़ाई में Pakistan के तरफ से वैसे तो ये कहा जा रहा है कि Pakistan न्यूट्रल है और किसी देश के पक्ष में नहीं है, लेकिन असलियत में Pakistan के द्वारा अमेरिका और वेस्टर्न देशों का साथ दिया जा रहा है और दोस्तों साथ नहीं बल्कि Pakistan तो डायरेक्टली यूक्रेन को हथियार तक सप्लाई कर रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक अब तक Pakistan के द्वारा यूक्रेन को आर्टिलरी शेल जैसे हथियार असल में ब्रिटेन के थ्रू सप्लाई किया जा रहा था। ब्रिटेन के कई सारे प्लेन Pakistan आके लैंड करता था और उसके बाद इन प्लेनों में Pakistan ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के द्वारा बनाया हुआ आर्टिलरी शेल, खास करके 155 मिलीमीटर के शेल्स को लोड किया जाता था और उसके बाद ये प्लेन पोलैंड के थ्रू पोलैंड के थ्रू यूक्रेन को ये शेल डिलीवरी कर रहा था। पर दोस्तों, अब खबरों में बताया जा रहा है कि Pakistan के द्वारा और एक लीथल हथियार यूक्रेन को देने का तैयारी कर लिया गया है और ये है अंजार मार्क टू, मतलब Pakistan के द्वारा बनाया हुआ man portable surface to air missile. Report में दावा किया जा रहा है कि Pakistan को हाल ही में पोलैंड के द्वारा अंजा मार्क टू एयर डिफेंस सिस्टमों को लेके एक ऑर्डर दिया गया है, जो कि डायरेक्टली पोलैंड के तरफ से हासिल करके यूक्रेन को सप्लाई किया जाएगा और इसका इस्तेमाल यूक्रेनियन आर्मी के द्वारा रशियन ट्रूप्स के खिलाफ किया जाएगा। अब दोस्तों, ये जो अंजा mark two man portable surface to air missile या एयर डिफेंस सिस्टम है, ये असल में कुछ और नहीं बल्कि चाइना के Q W one man portable air defence system है, जिसे कि लाइसेंसली Pakistan के द्वारा बनाया गया है और इसका नाम अंजा मार्क टू रखा गया है। दोस्तों, इस तरीके के shoulder fire surface to air missile असल में पांच किलोमीटर के रेंज तक काम कर सकता है और अंजा मार्क टू में प्रोपोर्शनल नेविगेशन सिस्टम और end phase lead blast technique का इस्तेमाल किया गया है, जो एक तरीके से मिसाइल गाइडेंस के लिए भी इस्तेमाल होता है। अंजा मार्क टू मिसाइलों के अधिकतम रफ्तार 600 मीटर पर सेकेंड है, जबकि दोस्तों ये जो मिसाइल है ये करीबन 550 ग्राम के वॉरहेड को कैरी करता है, जो एक छोटे आकार के एयरक्राफ्ट या फिर अनमैन एरियल व्हीकल या हेलीकॉप्टर को मार गिराने के लिए काफी होता है। अब दोस्तों, यूक्रेन और रशिया की इस लड़ाई के दरमियान Pakistan के द्वारा यूक्रेन को अब तक करीबन 126 कंटेनरों का सप्लाई किया जा चुका है। इन सभी container basically Pakistan ordnance factory की तरफ से ही सप्लाई किया गया है और आपको जान के हैरानी होगा कि इन सभी कंटेनरों को अब तक वाया जर्मनी या वाया ब्रिटेन के द्वारा ही सप्लाई किया जा रहा था। पहली बार Pakistan के तरफ से यूक्रेन के किसी पड़ोसी देश मतलब पोलैंड जैसे देशों के द्वारा यूक्रेन को हथियार का सप्लाई किया जाएगा। हालांकि दोस्तों, इन हथियारों को Pakistan फ्री पॉकेट में नहीं दे रहा है, बल्कि पैसा लेके ही प्रोवाइड कर रहा है। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो ये पहली बार होगा जब Pakistan के द्वारा कुछ लीथल हथियार यूक्रेन को दिया जाएगा, क्योंकि इससे पहले जो हथियार दिया जा रहा था वो बेसिकली आर्टिलरी के शेल ही था, पर पहली बार Pakistan surface to air missile जैसे घातक हथियार यूक्रेन को देने जा रहा है। पर दोस्तों, ये Pakistan के लिए शायद अब तक के सबसे बड़ा गलती साबित होगा। और दोस्तों, मैं ये इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि रशिया जैसे देश को नाराज करके अब तक कोई बच नहीं पाया है। ऊपर से दोस्तों, पुतिन एक ऐसा लीडर है जो अपने खिलाफ किए जाने वाले हर एक साजिश का बदला अवश्य लेता है। मतलब Pakistan जो काम कर रहा है इसका बदला पुतिन अवश्य लेगा। और यूक्रेन और रशिया के लड़ाई में अगर Pakistan के हथियारों के कारण से एक भी रशियन सोल्जर का जान जाता है या एक भी रशिया के एयरक्राफ्ट या अन्य हथियार तबाह होता है तो इसका खामियाजा Pakistan को अवश्य भुगतना पड़ेगा। पर दोस्तों, इस बात से एक चीज तो साबित हो चुका है कि Pakistan किसी का भी दोस्त नहीं है और Pakistan को जहां से पैसा मिलेगा Pakistan वहीं पे ही गंद मचाएगा। अब दोस्तों, एग्जाम्पल के रूप में अगर देखें तो अमेरिका के द्वारा भी Pakistan को कई बिलियन डॉलर अब तक एड दिया जा चुका है और इस एड का इस्तेमाल करके ही Pakistan के द्वारा अफगानिस्तान के अंदर गंद मचाया गया। और आपके जानकारी के लिए बता दूं कि अमेरिका का पैसा इस्तेमाल करके ही अफगानिस्तान में Pakistan के तरफ से अमेरिकी सैनिकों को मारा गया। ऊपर से यूक्रेन और रशिया के लड़ाई के दरमियान Pakistan जो हरकत कर रहा है वो एक बात तो साफ करता है कि Pakistan पैसे के बदले कुछ भी कर सकता है। हालांकि Pakistan के अधिकारियों की तरफ से लगातार एक तरफ जहां पे बताया जा रहा है कि Pakistan इस लड़ाई के मामले में न्यूट्रल है, तो वहीं पे दूसरी तरफ रशिया से ऑयल और गेहूं खरीदने का बात भी Pakistan की तरफ से कहा जाता है और वो भी किफायती लागत में Pakistan खरीदना चाहता है। पर बदले में Pakistan रशिया के पीठ में छुरा घोंप रहा है, जो कि दर्शाता है कि Pakistan की कथनी और करनी में जमीन आसमान का फर्क है। हालांकि दोस्तों, खाली Pakistan को एक ही तरफ से मतलब रशिया के तरफ से ही सजा नहीं मिलेगा, बल्कि भारत द्वारा भी Pakistan को सजा देने के लिए तैयारी कर लिया गया है। और इस बात का खुलासा असल में अमेरिका के एक रिपोर्ट में किया गया। अमेरिका का रिपोर्ट का कहना है कि अगर Pakistan के द्वारा भारत को प्रोवोक किया जाता है तो इस बार भारत की तरफ से Pakistan को एक मिलिट्री रिस्पॉन्स दिया जाएगा। मतलब Pakistan को इस बार भयंकर नतीजे भुगतना पड़ सकता है। अमेरिका के इंटेलिजेंस कम्युनिटी की तरफ से बुधवार के दिन अमेरिकी लॉ मेकरों के सामने एक रिपोर्ट रखते हुए बताया गया है कि फिलहाल जो Pakistan और भारत के बीच में और भारत और चाइना के बीच में टेंशन है, ये पॉसिबली एक कॉन्फ्लिक्ट का रूप ले सकता है। ऊपर से उनका ये भी कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लीडरशिप में भारत पहले से काफी अधिक बदल चुका है और इस बार अगर Pakistan के द्वारा भारत को प्रोवोक किया जाता है, मतलब उकसाया जाता है, तो भारत अवश्य मिलिट्री रिस्पॉन्स देगा। अब दोस्तों, अमेरिका की इस रिपोर्ट में चाइना का भी जिक्र किया गया है और रिपोर्ट में बताया गया है कि साल 2020 में इंडिया और चाइना के बीच में बॉर्डर में मतलब लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में जो क्लैशेस हुआ था, उसके बाद से दोनों देश ही मुद्दे को सॉल्व करने के लिए कई राउंड के बातचीत कर चुका है, पर इस बातचीत का कोई नतीजा नहीं आ रहा है और ये एक तरीके से दोनों परमाणु हथियारों से लैस पड़ोसी देशों के बीच में टेंशन को बढ़ा सकता है और ये टेंशन एक लड़ाई में भी तब्दील हो सकता है। लेकिन Pakistan को लेकर इस रिपोर्ट में और भी भयंकर दावे किया गया, जहां पे कहा जा रहा है कि Pakistan भारत को लगातार प्रोवोक करने का प्रयास कर रहा है। हालांकि दोनों देशों के बीच में जो सीज फायर है वो साल 2021 से ही है। लाइन ऑफ कंट्रोल में दोनों देशों के द्वारा साल 2021 में ही सीज फायर के एग्रीमेंट के ऊपर हस्ताक्षर किया गया है, जिसके बाद से सीज फायर वायोलेशन के जो रिपोर्ट है वो काफी कम आना शुरू हुआ है। पर इस बावजूद प्रोवोकेशन का मैटर घट नहीं रहा है और लगातार भारत को प्रोवोक किया जा रहा है।
दोस्तों, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल से आतंकियों को भारत की तरफ भेजना ये कोई नया बात नहीं है। अस्सी के दशक से ही Pakistan इस काम को अंजाम दे रहा है, लेकिन हाल फिलहाल में जिस तरीके से भारत की तरफ से व्यवस्थाएं को मजबूत किया गया है, उसे देखते हुए Pakistan के द्वारा अब और आतंकियों को भारत में भेजना संभव नहीं हो पा रहा है। हालांकि प्रयास फिर भी Pakistan की तरफ से छोड़ा नहीं गया। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो अब Pakistan के द्वारा चाइनीज एग्रीकल्चरल ड्रोनों का इस्तेमाल करके भारत के अंदर हथियार और नारकोटिक्स को भेजने का काम को अंजाम दिया जा रहा है। हालांकि इससे भी भारत की तरफ से रोका जा रहा है और संपूर्ण रूप से रोकने के लिए भारत के द्वारा एंटी ड्रोन जैसे सिस्टमों को भी डिप्लॉय करने का तैयारी कर लिया गया है। पर दोस्तों, अगर पिछले के सरकार और अब के सरकारों के भीतर अंतर को देखा जाए तो पहले ऐसे कई सारे प्रोवोकेशन के बावजूद भारत की तरफ से Pakistan को उस तरीके से जवाब नहीं दिया जाता था जिस तरीके से जवाब देना आवश्यक है। मतलब पहले अगर कोई आतंकी हमला हो जाता था तो Pakistan को इसे लेके केवल मात्र सुनाया जाता था या फिर Pakistan को डिप्लोमेटिकली इसका जवाब दिया जाता था। पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में Pakistan के द्वारा किए गए हर एक बड़े आतंकी हमले के विरुद्ध में जवाब दिया गया और वो भी मिलिट्री जवाब, चाहे वो उड़ी हमले के बाद सर्जिकल स्ट्राइक हो या फिर पुलवामा हमले के बाद एयर स्ट्राइक। और माना जा रहा है कि इस बार अगर Pakistan फिर से ऐसा कोई बड़ा हरकत करता है तो भारत इसका जवाब और बड़े तरीके से देगा। मतलब सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक इस जवाब के सामने छोटा हो जाएगा। मतलब संभावित भारत की तरफ से फुल फ्लेज जंग को छेड़ दिया जाए और Pakistan को संपूर्ण रूप से समाप्त ही कर दिया जाए ताकि ऐसे हरकत और आगे ना हो। 1971 में अगर देखा जाए तो Pakistan के ऐसे ही हरकतों के जवाब में भारत की तरफ से Pakistan का दो टुकड़ा कर दिया गया था। और दोस्तों, इस बार माना जा रहा है कि अगर भारत Pakistan के खिलाफ लड़ाई छेड़ देता है तो Pakistan का दो टुकड़ा नहीं बल्कि इस बार चार टुकड़ा होगा और चार नया देश दुनिया के नक्शे में आएगा। वैसे अगर देखा जाए तो ऑलरेडी सिंध, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा जैसे एरिया Pakistan के खिलाफ बगावत कर चुके हैं और Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लोगों का भी आवाज बुलंद हो रहा है और ये लोग भी खुल के अब ये कह रहे हैं कि भारत के साथ उन्हें जुड़ना चाहिए। और दोस्तों, मेरा मानना यह है कि अगर लड़ाई शुरू होता है तो सिंध एक नया देश होगा, गिलगित बल्तिस्तान भी नया देश होगा और खैबर पख्तूनख्वा शायद अफगानिस्तान के साथ मिल जाए, क्योंकि भारत के जिस हिस्से को Pakistan ने इलीगली कब्जा करके रखा है, मतलब Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, ये भारत में मिल जाएगा और Pakistan के नाम पे केवल मात्र बचा रहेगा पंजाब प्रोविंस। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि Pakistan को क्या इस तरीके का जवाब देना आवश्यक है? कमेंट करके जरूर बताइए। दोस्तों, आज का video यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक video में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।